Hello dear students, welcome back to the channel जैसके आप सब लोग जानते हैं कि Recently आपका date sheet जो है social media पर viral हुआ है BG 4th semester का date sheet निकल चुका है तो exam जो है वो आपका start होने वाला है जल्दी English का जहां तक मैं कहूंगा आपको English का आपको 21st February 2022 मैं यहाँ पर लिखता हूँ 21st February 2022 का जो date है यहाँ पर आपको batch 2019 का जो English paper है BG 4th semester general English का exam है तब तक अभी बहुत टाइम है जैसके आप सब लोग जानते हैं कि recently हमने बहुत सारे वीडियोज अपलोड किये हैं YouTube चनल पे BG 4th semester के especially general English के हमने दो वीडियोज अपलोड किये हैं syllabus के accordingly आज जो है वीडियो नमबर 3rd है तो सबसे पहले हम देखेंगे syllabus में हमने कौन कौन सा टापिक यहां पर कवर किया है तो सबसे पहले यहां पर है traveling you extract why we travel by Pico IR इसमें हमने MCQs कवर किये हैं तो यह हमारा जो हैं complete है और दूसरा यूनिट है प्रूज तो यहां पर यूनिट नमबर 3rd है यूनिट नमबर 3rd में हम आज key points देखेंगे key points key points डिस्कस करेंगे key points और MCQs में फरक होता है एक key point में हम तीन MCQs को एक ही साथ कह सकते हैं और MCQs में क्या होता है इसमें 4 options होते हैं यहां पर options नहीं होगे मैं directly पढ़ूंगा और underline करूंगा जो भी important बात होंगी तो वो हम key points में यहां पर देखेंगे मैंने key points सी तयार किये है MCQs में क्या होता है कि इसमें time ज़्यादा लग जाता है कहने में और key points में हम directly पढ़ते हैं और समझाते हैं और unit number 3 में आज हम cover करेंगे identity card by महमूद दर्वेश जी हां ID card by महमूद दर्वेश जो यहां पर आपका topic है unit number 3 में पहला topic है इसमें हम key points देखेंगे उसके बाद दूसरे वीडियो में हम digging Samus Henny इस इस ए फोटोग्राफ अप मी ए मोमेंट Margaret Atwood तो इनके MC के उस देखेंगे फिलाल जो हैं इस वीडियो में हम unit number 3 chapter number 1 identity card by महमूद दर्वेश इसके कुछ key points देखेंगे तो चलिए हम start करते हैं without wasting of time before we start this video अगर आप इस चनल पर नए हैं तो इस चनल को subscribe कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा like कीजिए तो चलिए हम start करते हैं पहले point से start करने से पहले अगर आप लोग ने पहले दो parts नहीं देखें general English के unit number first and second का वो भी उनकी भी link में यहां description में दूँगा जाकर पहले वो भी देख लीजिए और फिर आप unit number third chapter number first के key points भी देख सकते हो तो चलिए हम start करते हैं यह key points जहें यह मैंने these are hand makers यह मैंने हाथों से लिखे हैं तो हम start करते हैं आज का जो यह topic है ID card है यहांपर मैंने लिखा है ID card by मحمود दर्विश तो मحمود दर्विश ने लिखा है ID card किसे ने लिखा है मحمود दर्विश ने तो इसके कुछ key points देखेंगे हम जो कि आफके exam में काफी important काफी help करने वाले हैं तो पहला point जो मैंने यहापर लिखा है मحمود दर्विश वाज बॉर्ण in 13th March 1941 जी हां मحمود दर्विश 1941 में पाइदा हुए है 13th March 1941 and was died in 9 August 2008 तो यहाँ पर देखो कुछन कैसे बन सकता है मحمود दर्विश वाज बॉर्ण in डैज डैज नीचे option में और चार options होगे चार options में एक option यह भी होगा 13th March 1941 और मैंने एक ही point में दो questions आपको बताए हैं और यहाँ पर मैंने दूसरा भी बताए है and he was died in 9 August 2008 में भी ऐसा question आ सकता है when was Mahmoud दर्विश died 9 August 2008 तो यही होता है key points का मैं मक्सद तो दूसरा point मैंने यहाँ पर लिखा है तो पहला point यहाँ पर हमने cover किया है और दूसरा point जो है that is महमूद दर्विश was regarded as Palestinian national point तो यह काफी interesting question है बहुत बार exam में पूछा गया है which among the scholar has regarded as Palestinian national point तो कौन है महमूद दर्विश question को किसी भी तरह से पूछा जा सकता है यहाँ पर आपको सिर्फ understand करने की कोशिश करनी है तो तीसरा point मैंने यहाँ पर लिखा है महमूद दर्विश was awarded महमूद दर्विश जो है उसको award भी मिले है बहुत सारे award है उनमें से कुछ award जो है वो यह भी है सिक्रीन पर मैंने लिखे है मैं बताता हूँ आपको तो यह जो है आपके सिक्रीन पर है महमूद दर्विश was awarded मैंने पहले कह आपको कौन-कौन सा award उसको मिला है पहला award जो यहाँ पर मैंने लिखा है that is LOTS Prize for Literature जो हैं LOTS Prize for Literature जो है award मिला है महमूद दर्विश को कब मिला है 1969 में कब 1969 में from the Afro-Asian Writers Association Afro-Asian Writers Association देखो क्या होता अगर मैं यहाँ पर MCQ की तरह आपको बताता हूँ तो यहाँ पर ऐसे question आ सकता है महमूद दर्विश was awarded नीचे option में होगा LOTS Prize Literature और भी कहीं सारे तो यहाँ पर मैंने एक ही point में मैंने आपको चार questions बता है देखो कैसे LOTS Prize for Literature ठीक है मिला है अब यह भी आ सकता है कब मिला है 1969 में यह भी आ सकता है किन की तरफ से मिला है उनको यह जो LOTS Prize for Literature जो है महमूद दर्विश को जो यह award मिला है 1969 में यह उनको Afro Asian Writers Association की तरफ से मिला है और दूसरा award यहाँ पर मैं बताता हूँ आपको That is The Knight of the Order The Knight of the Order of Arts and Letters यह orders नहीं है order है अपर थोड़ा mistake हुआ है The Knight of the Order of Arts and Letters तो यह award उसको 1993 में मिला है from France फ्रांस से मिला है 1993 में और तीसरा मैं अब बताता हूँ आपको The Lennan Foundation Prize for Cultural Freedom 2001 में उसको मिला है तो यह कुछ important awards है जो उसको मिले हैं और भी कई सारे awards मिले हैं उनमें से जो most important काफी अच्छे हैं कीमती awards हैं वो यह तीनों थे तो इनको आफ याद रखिएगा इनमें से कोई भी एक पुछा जा सकता है आफके exam में और दूसरा next point जो यहां पर है that is books written by महमूद दर्वेश कुछ books हैं कुछ works हैं जो महमूद दर्वेश ने लिखिए है उनमें से कौन-कौन सी books आती है जो कि महमूद दर्वेश ने खुद लिखिए है तो वो हम यहां पर देखेंगे जी हां books written by महमूद दर्वेश यहां हम कैसे हैं works written by works of महमूद दर्वेश इनमें से सबसे पहले यहांपर आता है Wingless Birds Wingless Birds is a book written by Mahmoud Darwish इसी तरह से दूसरा आता है Leaves of Olives Leaves of Olives एक collection है जो कि Mahmoud Darwish ने लिखिये और तीसरा यहांपर है The End of the Night The End of the Night भी एक book है जो कि Mahmoud Darwish ने लिखिये अब तीसरा पॉइंट में आपको बताता हूँ The Poem ID Card is published in 1964 in his collection Olive Leaves Olive Leaves जो है यह जो poem है ID Card जो हम यहांपर जो ID Card आफका मैं टापक है तो यह poem जो है यह जो Mahmoud Darwish ने लिखिये है यह किस में आता है यह उसने किस book से किस book में mention किये है उस book का नाम है Olive Leaves Olive Leaves जो हैं यह collection of poems है जिसमें एक poem यह भी है ID Card जो कि महमूद Darwish ने लिखिये है इसमें बहुत सारी poems है एक यह भी है ID Card तो यह जो है Olive Leaves यह किस ने लिखिये है महमूद Darwish ने और यह जो ID Card है यह publish हुई है Olive Leaves में 1964 में यह भी आप यहांबर याद रखियेगा काफी interesting point है यह और next point है The central theme of the poem Is The central theme of the poem यह किस poem के हम बात करते हैं ID Card written by महमूद Darwish तो इसकी जो central theme है वो क्या है Identity and Identity and Operation Identity and Operation Is the central theme of the poem ID Card And the next point The poem ID Card can be read as Descent Poem इसको हम Descent Poem भी कह सकते हैं इसको हम Poem Expressing Griefs भी कह सकते हैं इसको हम Poem Expressing Guidance भी कह सकते तीनों में से जो भी आपके exam में होगा तो आप तीनों पर टिक दे देना हैं या कोई भी हो उस पर आप टिक दे देना तो यहां पर आप याद रखियेगा क्या क्या है तो option में इन तीनों में से कुई भी एक हो सकते है यहां पर आपको अची तरह से पढ़ना है ताकि आप यहां याद रख पाओगे तो आगे बढ़ते हैं हम यह किस फार्म में लिखी गई है conversation में conversation में यह लिखी गई है यहां पर काफी interesting point है तो मैंने बता दिया आपको the poem ID card is written in the form of conversation option में बहुत सारे होगे तो यहां पर conversation जो हैं यह इसका right answer बनेगा तो आफ याद रख लीजिए गा now the next point the word egal in the poem ID card means egal जो है यह word जो यूज किया गया है poem में महमुद दर्वेश ने तो इसका क्या मतलब है इसका मतलब होता है the black cord worn around the head what does it mean आप लोग ने देखा होगा जो सौधी अरबिया के जो लोग होते हैं वो कैसा जो टोपी के बदले वो क्या पहनते हैं वो एक बड़ी सी जो होता है वो सर पे वो टोपी के बदले से वो पहनते हैं उस पे एक black color का ring होता है उपर टोपी पे तो उसको हम कहते है eagle आपने देखा होगा आफ गूगल पे चक कीजेगा उसका eagle क्या होता है तो उसकी picture भी आफको देखने को मिलेगी टोपी के किसम का होता है और उपर जो है उसके एक black ring लगा होता है उसको हम कहते है eagle the black card worn around the head कसाब की तरह जो कशमीरी में कसाब होता है उसी तरह उसके उपर black ring होता है उसको हम कहते है eagle next point, write it down write it down जो है this line is repeated throughout the identity card to express the poitis frustration तो अगर आपने जो ID card का जो text है उपर से नीचे तक उसमें एक line जो है repeatedly इस्तिमाल किये गए है that is write it down लिखो I am an Arab write it down I am an Arab या write it down ही आपर लिखा है तो write it down जो है ये line ID card जो poem है उसमें उपर से नीचे तक repeatedly पूची गई है हर सिटेंजाग को start करने से पहले ये line होता है write it down तो इससे क्या है कि points frustration frustration express होता है तो ये यहां पर काफी interesting point है next point in the poem ID card the poet himself says I am an Arab जो poem ID card है इसमें ये भी कहा जा सकता है कि in the poem ID card the poet himself says dash dash I am an Indian I am an Arab I am an South Asian तो उसने खुद कहा है I am an Arab write down I am an Arab उसने खुद को बोला है कि मैं Arabiya हूँ तो next point यहां पर हम देखेंगे the poet has the poet has 8 children and his ID card number is 500 उसने ये भी question आ सकता है आफके exam में कि poet जो है Mahmoud Darwish ने ID card लिखा है इसमें जो poet है वो क्या बोलता है उसके कितने children से उसके 8 children होते है बच्चा जो है वो आने ही वाला होता है तो presently उसके 8 बच्चे है and his ID card number is 5000 sorry 50,000 उसका ID card number होता है जो उसको ID card मिलता है इस्राइल में तो उसका number होता है वहाँ पर उसको 50,000 उसका number होता है तो यह हम पर interesting question बन सकता है तो चलिए हम आगे बढ़ते है next point in the poem ID card ID card जो poem है इसमें the point compares his house with poem ID card में जो point होता है वो अपने घर को किस चीज के साथ compare करता है watchman's hut watchman's hut जो होता है यानि जो जूबडी होती है उसका घर वो बोलता है कि मैं बहुत ग्रीब हूँ मेरा घर जाए जूबडी की तरह है तो उसका watchman जो हो उसके watchman की जूबडी की तरह मेरा घर है उसी के साथ वो compare करता है watchman's hut इसके साथ वो अपने घर को compare करता है next question मैंने यापर interesting question लिगा है हो सकता है इस प्रकार के questions आफके exam में पूछे जाएंगे तो question जो यहाँ पर है that is complete the following line एक line दी हुई है इसमें एक line miss हुई है तो उसको हमने complete करना है write down write down dash dash दूसरी line क्या आएगी इसमें option A, I am an Indian option B, I am an Arab option C, I am an English option D, none of the both मैंने उपर आपको बताया था कि point ने जो है write down और दूसरा क्या कहा था उसने I am an Arab तो option B, यहाँ पर इसका right answer बनेगा write down I am an Arab तो नीचे line में I am an Arab लिखना है उसने खुद express किया है Dear students, I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्याद से ज़्यादा लाइक और शियर कीजिए Thank you, मिलते नेक्ष्ट वीडियो में तम तक के लिए Bye and Take Care